हर एक समझदार व्यक्ति को, जिम्मेदार व्यक्ति को संवैधानिक मापदंड का अनुपालन करना चाहिए। उसका उल्लंघन करने का अधिकार किसी को भी नहीं है। वो उन आक्रमणकारियों का अपना आदर्श मानता है और ये गलत है। हम किसी को दुख पहुंचा के, किसी का हक छीन करके सुखी होने के लिए न मंत्र देते हैं और न उसको स्वयं मानते हैं। पूरे देश में समान नागरिक संहिता को लागू करें, जिससे सबके लिए एक ही विधान हो और सब उसका अनुपालन करें।
हमारे साथ मौजूद हैं गोवर्धनपुरी पीठ के पीठाधीश्वर जगत गुरु शंकराचार्य स्वामी अधोक्षानंद देव तीर्थ जी महाराज। महाराज जी, आपसे जानना चाहेंगे कि इस समय तौकीर रजा साहब जो मुसलमानों के बड़े नुमाइंदगी नुमाइंदे अपने आप को बताते हैं, उन्होंने बार बार ये बयान दिया है कि जो हमारी काशी में ज्ञानवापी है वहाँ पर जो पूजा अर्चना हो रही है वह गलत है। आप क्या कहेंगे?
पचहत्तर साल हो गए हैं हमें आज़ाद हुए। हमारा जो सामाजिक ताना बाना है बहुत मजबूत है। संवैधानिक व्यवस्थाएं यहाँ पूरी तरह से कार्य कर रही हैं और देश उन्नति के पथ पर है। हर एक समझदार व्यक्ति को, जिम्मेदार व्यक्ति को संवैधानिक मापदंड का अनुपालन करना चाहिए। उसका उल्लंघन करने का अधिकार किसी को भी नहीं है। यदि कहीं अनुचित और गैर वैधानिक निर्माण है, उसमें चाहे मंदिर हो, चाहे मस्जिद हो या कोई धर्मस्थल या अन्य कुछ निर्माण हो व्यक्ति विशेष का, उसको स्वतः हटा लेना चाहिए। अन्यथा यदि सरकारी संस्था उसको हटाती हैं तो वो तो हटाएंगी और उसका पालन होना भी चाहिए। ऐसी स्थिति में किसी सार्वजनिक व्यक्ति को जो अपने आप को धर्मगुरु कहते हो या समाज के किसी भी जिम्मेदारी वाले ओहदे पर हो, उनको ऐसी गैर जिम्मेदाराना हरकत ना करनी चाहिए और ना ही बोलना चाहिए। संविधान का पालन हर किसी के लिए अनिवार्य है और यदि कोई उस कोई उसमें आड़े हाथ आता है तो फिर जो संविधान सम्मत कार्रवाई है वो सबके लिए जायज़ है।
महाराज जी, उन्होंने तो अयोध्या में जो निर्णय दिया देश की सर्वोच्च अदालत ने, उस पर भी प्रश्न चिन्ह लगाए हैं और कई तरह के बातें बातें कही हैं। क्या तौकीर रजा संविधान से ऊपर हैं, सर्वोच्च अदालत से ऊपर हैं?
भारत संवैधानिक देश है, यहाँ संविधान का पालन हर व्यक्ति करता है और करना पड़ेगा। जो अपने आप को ऊपर मानते हैं वो सुधर जाए, अन्यथा संविधान सम्मत जो उल्लंघन करने वालों पर कार्रवाई होती है उसके लिए तैयार रहें। अयोध्या में श्री राम मंदिर निर्माण जो हुआ है वो प्रारंभ से ही त्रेता युग से वो भगवान श्री राम का मंदिर ही था। मध्यकाल में अतिक्रमणकारियों ने आतंक किया, भावनाओं को ठेस पहुंचाते हुए अपमानित करने के लिए उस धर्मस्थल से छेड़खानी की गई और उसको मस्जिद का रूप देने की कोशिश की गई। अब हमारा जब राज्य आया, भारत स्वतंत्र हुआ, हमारी संवैधानिक व्यवस्था ने, न्याय व्यवस्था ने उस पर खोज किया, वहाँ पर जांच पड़ताल हुई, जो सबूत पाए गए उसके आधार पर माननीय उच्चतम न्यायालय ने दूध का दूध और पानी का पानी का आदेश दिया है और जिसको हमारी केंद्र और राज्य की सरकार ने उसका अनुपालन किया और सनातन धर्मावलंबियों का भावनाओं को ध्यान रखते हुए मंदिर का निर्माण हो गया है। उसमें कोई पक्षपात नहीं है और यदि कोई उस पर उंगली उठाता है, इसका मतलब है कि वो भारतीय संस्कृति को अपना आदर्श नहीं मानता, वो उन आक्रमणकारियों को अपना आदर्श मानता है और ये गलत है। आक्रमणकारी अन्यायी थे, अत्याचारी थे, वो किसी के आदर्श नहीं हो सकते हैं।
महाराज जी, उत्तराखंड में जो समान नागरिक संहिता को लेकर के पहल हुई है, उसके बाद भी तौकीर रजा ने उस पर भी बात की है और कई ऐसे बयान दिए हैं जिससे सांप्रदायिक सौहार्द तक खराब हो सकता है और उनका कहना है कि टारगेट किया जा रहा है आ, मुस्लिम चाहे मदरसे हों चाहे मस्जिद हों। क्या कहेंगे आप महाराज?
हम लोग सर्वधर्म सद्भाव को मानते हैं। हमारे वेद मंत्रों ने भी हमेशा से सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामयाः, ये हमारे वेद मंत्रों का उद्घोष है। हम किसी को दुख पहुंचा के, किसी का हक छीन करके सुखी होने के लिए न मंत्र देते हैं और न उसको स्वयं मानते। लेकिन भेदभाव परक जो नीतियां हैं, तुष्टिकरण की जो नीतियां हैं, वो इस देश को बहुत नुकसान पहुंचाई हैं और अब समय तुष्टिकरण का नहीं है। संविधान सबके लिए बराबर होना चाहिए और सबके लिए बराबर होता है। हमारे बहुत सारे समाज सेवियों ने, राजनीतिज्ञों ने इस पर अपनी बलिदान तक दिया है। डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी ने एक विधान एक निशान को लेकर के जो अभियान चलाया और उसका जो परिणाम है उनको अपना जीवन का बलिदान देकर चुकाना पड़ा। तो उन बलिदानियों का जो तपस्या है वो एक न एक दिन सफल होनी थी और आज हमारे शासकों को ये ज्ञान आया है और मैं समझता हूँ ये बहुत ही स्वागत योग्य कदम है। उत्तराखंड सरकार द्वारा ये शुरुआत की गई है। मैं वहाँ के मुख्यमंत्री को, वहाँ के समस्त जिम्मेदार सरकार के लोगों को धन्यवाद देता हूँ, साधुवाद देता हूँ कि उन्होंने अच्छी शुरुआत की है। और मैं भारत सरकार को भी और माननीय प्रधानमंत्री जी को भी बहुत जल्द एक पत्र लिखने वाला हूँ और मैं उनसे आग्रह करूँगा कि अतिशीघ्र वो पूरे देश में समान नागरिक संहिता को लागू करें, जिससे सबके लिए एक ही विधान हो और सब उसका अनुपालन करें। भेदभाव परक जो भी कानून में फर्क है उसको ख़त्म किया जाए।
लेकिन महाराज जी, तौकीर रजा साहब जैसे लोग इसी you see सी को लेकर के सांप्रदायिक सौहार्द को ताक पर लगा रहे हैं, उन पर क्या होना चाहिए?
जो कानून को तोड़ेगा तो कानून में दंडक का, दंडात्मक कार्रवाइयाँ भी हैं। वैसे मैं जिम्मेदार लोगों को आग्रह करूंगा, चेताऊंगा कि वो अपने धर्मानुशासन के अनुसार धार्मिक लोग धार्मिक कार्य करें और राजनीतिक राजनीति करें। धार्मिक लोगों को भी कानून मानना बेहद जरूरी है और राजनीतिज्ञों को भी कानून मानना बहुत जरूरी है। देश सबसे बड़ा है और देश संविधान से चलता है। जो संविधान का उल्लंघन करेगा वो दंड का भागीदार होगा।
तो शंकराचार्य जी का कहना है कि देश सबसे बड़ा है, संविधान सबसे बड़ा है, इसलिए सबको संविधान का पालन करना चाहिए और जो लोग ऐसा नहीं करते हैं उन्हें संविधान और कानून के तहत उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई भी होनी चाहिए। Dinesh Singh, T V nine U P, Sangam तट, प्रयागराज।